तो कैसे हैं मेरे भाईयों और बहनों ये चीज दिखानी थी आपको तो काफी लोग आप में से समझ गए होंगे कि ये क्या है ये एक कमपस है और आप इस पर ये स्पेशल जो एक निशान है ये देखिये बनावा तो आप में से काफी लोग अंताजर लगा चुके होंगे कि क्या है पर जो नहीं समझ पाए उनके लिए हम बता देते हैं कि ये दर असल इसलामिक एक आइकन है तो ये कमपस क्यों है क्या खास इस कमपस में ये कमपस जो है ये आपको बता देता है कि काबा किस तरफ है है जी में तो अब हम चुके अप्य आपर में रहते हैं तो इंडिया में कंपडा है कि अर। जो सवादी है कि रहिए उन्दी आसे कि था पड़ता है यो पड़ता है वेस्ट की तरफ और आप नोर्थ वेस्ट तो यानि के अगर मान लीजे किसी को नमाज पढ़नी है तो वह इस समझ में नहीं आ रहा है कि पता नहीं किस तरफ है चुकि जो इसलामिक ट्रेडिशन है उसके मुताबिक काभा जिस दिशा में है उसी दिशा की तरफ आपको रुख कर गया है कि अपनी नमाज पढ़नी होती है नमाज पढ़नी होती है और तो यह ऐसे जगों पर बहुत हेल्पफुल हो जाता है मुस्लिम के लिए जहां पर दिशा का थोड़ा सा भ्रहम होनने लगता है कि समझ में नहीं आदा कि कौन से दिशा किस तरफ है और वहसे तो लोग सूरज के उगने से और उसके शिपने स लगा लेते हैं पर मसला यह कि कई बार जब बादल होते हैं और कई के दिन तक कई जगे दुनिया में ऐसी है जहां पर कई के दिन तक बादल ही बादल रहते हैं सूरज नहीं निकलता काफी दिनों तक तो वहां पर यह चीज़े हेल्प करती है तो यह जो कंपस है एक यूनिक सी चीज है पहली दफ़ा देखा मैंने ऐसी कोई चीज आज तक केवल मुवीज में और टीवी शोज में और इमेजिस में ही देखे हैं इस तरह की चीजे तो आज पहली बात अलाग यह थोड़ा डिफरेंट है जो हमने देखे वह पूरा एक मेकैनिकल सा लगता है पर खेर काम यह भी होई करता है यानि कि इसका जो मेकैनिजम है वो बिल्कुल वैसे ही है जो कि उन वाले कमपस का होता है तो साथियों कमपस पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए ना पसंद आया हो तो भीया डिसलाइक कर दीजिए और अगर जादा पसंद आय हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए फ्यूचर में आपको मेरिट की एक से बढ़कर एक वीडियो मेरे चैनल पर मिलेंगी बाबाई